नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो आपके Aadhar card से रिलेटेड है। दोस्तों, बहुत से लोगों का Aadhar card अब रद्द किया जा रहा है, लाखों लोगों के Aadhar card रद्द कर दिए गए हैं और बहुत से लोगों के अभी किए भी जाने बाकी हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपका Aadhar card कहीं रद्द तो नहीं हो गया। दोस्तों, लेकिन हम आपको पहले ये बता देते हैं कि क्यों Aadhar card जो है वो रद्द किए जा रहे हैं। दोस्तों, सरकार ने अब एक कंडीशन लगा दी है कि अगर जिन भी लोगों ने तीन साल तक अपना Aadhar card कहीं भी इस्तेमाल नहीं किया, जैसे कि बैंक अकाउंट के साथ लिंक नहीं किया या फ़ोन के साथ लिंक नहीं किया या गैस एजेंसी या बहुत सी ऐसी जगहों पे या और भी कई काम में जिनके अंदर Aadhar card का इस्तेमाल नहीं किया, तीन साल तक आपने Aadhar card का किसी भी रूप में इस्तेमाल अगर नहीं किया है तो आपका Aadhar card भी अब डीएक्टिवेटेड कर दिया जाएगा, यानी कि रद्द कर दिया जाएगा। दोस्तों, ये तो कंडीशन है जो गवर्नमेंट ने लगाई है। अब आप पता कैसे करेंगे कि कहीं आपका Aadhar card भी रद्द तो नहीं हो गया? तो उसके लिए आपको करना क्या है, अपने गूगल ब्राउज़र को आप ओपन कर लीजिए। जैसे आप गूगल ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखना है यू I D A I, ठीक है, U I D A I लिख के इसको आप सर्च कर दीजिए। जैसे आप इसे सर्च करेंगे तो पहले नंबर का ही ऑप्शन आपको दिख जाएगा। यहाँ पर ये Aadhar card की जो है आ, सरकारी वेबसाइट है, वहाँ पर आप चले जाएंगे। अब यहाँ पर आप चेक कैसे करेंगे कि आपका Aadhar card कहीं डीएक्टिवेट यानी कि रद्द तो नहीं हो गया, तो उसके लिए आपको थोड़ा नीचे जाना है। और जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा Aadhar services, ठीक है, ये Aadhar services का आपको ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा वेरीफाई एन Aadhar number. अब आपको यहीं पर क्लिक करना है, ठीक है, आपको यहीं पर क्लिक करना है। जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, इसी तरह से आप भी कीजिएगा और बिल्कुल ध्यान से आप देखिए। अब देखिए, जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे तो इस तरह का एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको दो चीज़ें मांगी गई है, एक Aadhar number, Aadhar number वही जो आपके Aadhar card पे लिखा हुआ है वो आपको यहाँ पर लिखना है, और दूसरा सिक्योरिटी कोड जो कि आपको ये सामने दिखाई दे रहा है, ये वाला कैप्चा कोड आपको यहाँ पे भरना है और उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों, सिक्योरिटी रीज़न की वजह से मैं अपना Aadhar number तो यहाँ पर नहीं डाल पाऊंगा क्योंकि उसका मिसयूज़ भी हो सकता है। तो आप इस तरह से अपना यहाँ Aadhar number लिखिएगा और उसके बाद ये वाला कैप्चा कोड इस बॉक्स में लिखिएगा और उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई कीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ओके होते ही आपको बता दिया जाएगा कि आपका Aadhar card वैलिड है, वेरीफाई है या नहीं है, या कहीं डीएक्टिवेट तो नहीं हो गया। ठीक है, ये सिंपल से तरीके से आप ये पता कर पाएंगे कि आपका Aadhar card कहीं वैलिड तो नहीं हो गया। अगर मान लीजिए यहाँ पर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो यहाँ पर देखिए आपको इनका एक टोल फ्री नंबर भी दिया गया है जो कि Aadhar services का टोल फ्री नंबर है। आप यहाँ पर भी कॉल करके अपने आधार की जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, कई लोगों के, लाखों लोगों के Aadhar card रद्द हो गए हैं, इसीलिए मैंने ये जानकारी आपके लिए बनाई कि आप भी अपना Aadhar number चेक कर लीजिए, कहीं आपका आधार भी रद्द तो नहीं हो गया अगर आपने तीन साल तक उसको इस्तेमाल नहीं किया है तो। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।